बजट सत्र के पांचवे दिन टिम्रनी विधायक अभी जीट शा मूं की बोरी कंधे पर रख कर नारेबाजी करते हुए विधानसबा पहुँचे उन्होंने भाज़पा सरकार पर किसान विरोधी होने का आरोप लगाया टिमरनी विधायक अभिजीत श्यान ने सरकार पर किसान विरोधी होने का आरोप लगाया है उन्होंने कहा किसानों के लिए नया नियम पारित कर दिया है जिससे किसानों को नुकसान होगा पहले 16.5 प्रती हेक्टर खरीदी का नियम था जिसे अब सरकार ने 8.5 प्रती हेक्टर कर दिया है ऐसे में किसान अपनी फसल कहा बेचेगा उन्होंने कहा कि मेरी मांग है सरकार नियम बदल कर पहले की तरह खरीदी करे मैंने सदन में ध्यान आकर्शन भी लगाया था लेकिन सदन इस विकार नहीं किया लेकिन आपने 18 करने के जगह आपने 8 कुंडल कर दिया है तो यह स्पष्ट है कि किसान विरोधी सरकार है भाश्चीन सब्सक्राइब कि अब देख रहे हैं दखल नियुक्त